हेलो स्टूडेंट, आर्य अड्डा में स्वा-, आपका स्वागत है। हमारा ट्रिग्नोमेट्री त्रिकोणमिति चैप्टर चल रहा था, इसका प्रश्नावली आठ दशमलव एक कर रहे थे। इसका प्रश्न नंबर छः देखते हैं। इसमें क्या दिया है, यदि कोण ए और बी न्यून कोण हो, जहां कॉस ए बराबर कॉस बी, तो दिखाइए कि ए और बी बराबर हो, कोण ए और बी बराबर होंगे। क्या दिया है, कोण ए और बी न्यून कोण है, तो हम पहले क्या करेंगे, एक समकोण त्रिभुज खींचेंगे, समकोण त्रिभुज ऐसे खींच लेते हैं। फिर बोल रहा है न्यून कोण, तो कौन सा कोण हो जाएगा न्यून, ए और बी न्यून कोण हो जाएगा, इसको सी ले लेंगे, ये 90 डिग्री हो जाएगा। तो इसमें क्या दिया है, कोण ए और बी न्यून कोण है, तो हमने इसको दिखा दिया ए और बी को। फिर क्या गिवन है, जहां कॉस ए दिया गया है, cos A equal to cos B, ये क्या है, गिवन है, दिया गया है cos A equal to cos B. तो कॉस की जगह पर हम क्या लिख सकते हैं, आधार बटा कर्ण, और इसको भी वही लिखेंगे, आधार बटा कर्ण। लेकिन ध्यान दीजिए यहाँ पे क्या है, कॉस ए कोण बदल गया, और यहाँ पे क्या है कॉस बी, यहाँ पे क्या है कॉस ए और यहाँ पे क्या है कॉस बी। तो कॉस ए मतलब कोण ए के अनुसार देखेंगे तो इसके ठीक सामने की भुजा क्या हो जाएगी, लंब हो जाएगी, बीसी लंब आधार एसी, आधार क्या हो जाएगी एसी, कर्ण क्या है ए बी, आधार एसी हो जाएगी और कर्ण क्या है ए बी। फिर अब क्या है, कोण बी के बारे में बात किया जा रहा है, किस कोण के बारे में बात किया जा रहा है, कोण बी के बारे में। कोण बी के सामने की भुजा कौन सी हो जाएगी, एसी, जो सामने की भुजा होगी वो क्या हो जाएगी, लंब। हमेशा जो कोण लेंगे उसके सामने की भुजा क्या होगी, लंब होगी। जो कोण लेंगे उसके सामने की भुजा लंब होगी। तो कोण बी के सामने की भुजा एसी हो गई, तो आधार क्या हो जाएगा, बीसी, आधार बीसी और कर्ण वही रह जाएगा ए बी। तो यहां से क्या हो जाएगा, A B A B cancel out हो गया, क्या हो गया, ए बी और ए बी कैंसिल आउट हो गया। तो हमको क्या मिला, A C equal to B C. इससे क्या मिल गया हमको, A C equal to B C. तो कौन सा साइड इक्वल हो गया, A C, A C equal to B C. और अगर ए सी के इक्वल बी सी है तो ए सी के सामने का एंगल क्या हो जाएगा, ए सी के सामने का angle A B C equal to B C के सामने का एंगल, बी सी के सामने का एंगल बी ए सी। हमने पहले थ्योरम देखा था, अगर दो साइड इक्वल है तो उनके सामने का एंगल आपस में इक्वल होगा। तो ए लिख सकते हैं ए बी सी, ये angle equal to B ए सी। तो यहाँ से लिख सकते हैं angle B equal to angle A, वही हमको प्रूव करना था, angle A equal to angle B, angle A equal to angle B, जो कि प्रूव्ड हो चुका है। बहुत आसान सवाल था। इसमें क्या दिया है पहले देख लेते हैं, cos A equal to cos B, और इसमें क्या है, ए, कोण बदल गया। पहले क्या है, पहले में क्या है cos A, cos A, A कोण के अनुसार देखेंगे तो ठीक सामने लंब क्या हो जाएगा बी सी, आधार ए सी हो जाएगा, फिर कर्ण ए बी रहेगा। तो फिर हमने आधार बटा कर्ण लिखा तो ए सी बटा ए बी हो गया। फिर कॉस बी लिया, कॉस बी के सामने ए सी, कॉस बी के सामने ए सी, कॉस बी के सामने क्या हो जाएगा ए सी, तो आधार क्या हो गया बी सी और कर्ण ए बी, और आधार कर्ण कर्ण आपस में कट गए, कैंसिल आउट हो गए, तो ए सी बराबर बी सी हो गया। अब ए सी के सामने का कोण ए बी सी और बी सी के सामने कोण बी ए सी, दोनों आपस में बराबर हो गए, इसलिए हम लिख सकते हैं angle B equal to angle A. इसलिए हम क्या लिख सकते हैं, कोण बी बराबर कोण ए, जो कि हमको प्रूव करना था, साबित यही करना था, कोण ए बराबर कोण बी जो हो चुका है। चलिए नेक्स्ट वीडियो में क्वेश्चन नंबर सेवन देखेंगे, और वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक करिए और फ्रेंडों में इसको शेयर करिए। Thank you.